किसान भी इस तकनीक को अपना कर इसका खूब लाव उठा रहे हैं इस विधा से किसान बिना खेतों की जुताई की फसलू की बुआई करते हैं आज किसान इस नई विधा को अपना कर कम लागत में समय पर बिना जुताई धान गेहू, मक्का, जुआर, बाजरा और चनी की खेती कर मनो नुकूल मुनाफा कमा रहे हैं यह वज्यानी को द्वारा इजाद किया गया एक ऐसा तकनीक है जो प्राकरतिक संसादनों की सुरक्षा के साथ-साथ उत्पादन लागत को घटाने में राम बान साबित हुआ है किसान भी जल, जीवन और हरियाली बढ़ाने के लिए इस विधा को बेहत पसंद कर रहे हैं इस तकनीक के तहट जिरो टील फर्टी सीड ब्रील मशीन में कुंड बनाने के लिए फरो ओपनर लगे होते हैं जो पतली धातों की मजबूत शीट से बना होता है यह बिना जोते खेत में कुंड बनाता है इसी कुंड में खाद, बीज, एक साथ गिरता है इस तकनीक से किसान एक घंटे में बिना जोताई एक एकड बुआई कर सकते है पारंपरिक विधी से गेहों की खेती की तुल्ला में प्रती एकड पारसों से पंदरस रुपे की बचचत होती है इस तकनीक से खेतों में बीज का बहतर जमाव होता है साथ ही मजदूरी तथा डीजल में 30% तक की बचचत होती है इसके अलावा जुताई नहीं होने से खर पतवार के जमाव में 50% तक की कमी होती है और साथ ही बुआई के पुर्व खेतों से फसल अवशेश को हटाने या जलाने की जरुवत नहीं पड़ती है भूमी के अंदर जैफ विविद्धा की सुरक्षा उपलब्द रहती है और जमीन में उपलब्द नमी का सामुचित उपियोग होता है तो इस प्रकार किसान भाईयों आप जिरो टिलेज मशीन का उपियोग अपने खेतों में करते हैं तो अधिक उत्पादन के साथ अधिक मुनाफ़ा भी प्राप्त कर सकते हैं